पति कमाए आधा, बीवी कमाए ज्यादा कहानी है मीरा की, जो खुब पैसे कमाया करती थी, उसकी शादी राजू से होती है, जो कमाई में एवरिश था, शादी लवमारिश थी, शादी के बाद मीरा अपने माई के जाती है, जहां उसकी सहलिया और भाबी के साथ मा सबी उसका इंतजार करते हैं मा, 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 तुम लोग तो सोच भी नहीं सकते कि मैं कितनी लखी हूँ, अरे सास से लेकर देवर, ननत और ये, सब मुझे सर आंकों पर बिठा कर रखते हैं, मैं तो रानी बन कर रहती हूँ, रानी, एक मा के लिए इस से अच्छा क्या होगा, कि उसकी बेटी ससुराल में बहुत खुश रहो, हमारी तो यही दुआ है, तब ही भाभी कहती है, मैं आपके लिए चाय लाती हूँ मीरा, वैसे आप बहुत अच्छी लग रही हूँ शादी के बाद, हाँ, और ये दीखे, ये हार मैंने खरीदा है, इस बार की सैलरी से, और आपको पता है, अगले मही ने तुम्हें कार खरीद रही हूँ, फिर तुम्हें कार से ही आया जाया करूंगी, बहुत ही मैनत से पढ़ाया लिखाया है तुझे, आज तेरे अंदर जो कॉन्फिडेंस है न, वो देख कर बहुत अच्छा लगा बेटी, पर पैसे को खाया से खर्च किया करना, तेरी श आ, वो बात भी सही है भई, ठीक है बेटा, पती के पैसे जमा कर और अपने उड़ा, मजे कर मेरी बच्ची, खुश्चा मीरा के लिए ससुराल तो सच्ची, किसी गेंदा फुल की तरही था, हर कोई बड़े ही प्यार से रहता, मीरा माई की से ससुराल आ जाती है जहां ननत कहती है मेरा ननत को रोटी बनाने दे देती है, और खुद कमरे में बैठी होती है कि सास हाथ में दूद का ग्लास लिकर आ जाती है बहु ये दूद फिले ठक जाती होगी ना काम कर करके क्यों? बहु को लगता है साक्षात मा दुरगा हाथ में दूद का ग्लास लिकर आ गई है तो सास को बहु धनकी देवी लक्षमी से कम नहीं लगती माजी यह आप क्या कर रही है क्यों मेरे सर पर पाप चड़ा रही है अरे मेरे जिम्मेदारी है ना कि मैं आपका खायल रखूँ तो आप मेरे लिए दूद ला रही है यह ठीक नहीं लगता माजी लेकिन सास अरे जिसके दिमाग में कोई और ही खिचड़ी पक्रई होती है वो बहु से कहती है देख बहु वो जमाने गए और ना ही मैं वो पिछड़े जमानी की सास हूँ जो बहु और बेटे में फरक करूँ मेरे लिए तु बहु नहीं बेटी है बेटी बहु को तो समझ में ही नहीं आता कि ये क्या हो रहा है अरे सास तो बहु के गले में चाकू लेकर बेटा करती है लेकिन ये ये तो बहु के साथ ऐसे है जैसे कि बहु का कोई करजा लेकर बैठी हो दिन ऐसे ही मेरा के लिए मजे के बीत रहे थे सास क्या देवर क्या नानत ससूर हर कोई उसे ऐसे फील कराता जैसे वो ही है जो है नहीं फिर आता है वो दिन मेरा यार मैं बहुत परहशान हूँ तुम प्लीज कुछ देर के लिए मुझे अकिला छोड़ दो नहीं नहीं ऐसा मत बोलिए आपने मुझे इतना अच्छा परिवार दिया है और मैं आपको अकिला छोड़ दो ये तो मैं सोच भी नहीं सकती पति समझ जाता है कि भई निशाना सही लगा है मीरा मैं बहुत परिशान हूँ कुछ देर अकिला छोड़ दो ना ठीक हो जाओंगा प्लीज जाओ लेकिन मीरा की भी जिद थी कि वो पती के साथ ही रहेगी अरे जाओ ना यार क्या है क्यों परिशान कर रही हो बार बार साथ रहने के जिद करके मीरा को भी गुसा जाता है वैसे भी पुरा परिवार शादी के बाद से ही उसे इतना पैंपर कर रहा था कि उसे तो अब तेज आवाज में बात सुनने की आदत ही नहीं रही थी ठीक है मैं परिशान नहीं करूँगी जा रही हूँ रहो अकेले ये क्या पती की तु सारी गेम ही खराब हो रही थी आ रहा रुक रुको मतलब इतना फोर्स कर रही हो तो बता देता हूँ वो क्या है ना मेरी नौकरी का कोई भरोसा नहीं है सोच रहा हूँ बिजनस कर लो दूसरे लोगों की तरह ससुराल से पैसे लेना अच्छा नहीं लगता है क्या करूँ मीरा जो पूरी एमोशनल होती है अरे ससुराल से क्यों लेना मैं हूँ ना करू ना बिजनस जो भी करना चाते हो तब इननद रोते हुए भाई के पास आती है अरे बेहन क्या हुआ भाई मुझे ना आरों से प्यार है लेकिन उसे तो हाइफाइ लड़किया पसंद है भाई मुझे पैसे चाहिए मीरा के लिए ये सब कुछ नया था अरे जिस लड़की के पिता ने या माता ने उसे कभी ये नहीं जाहिरों ने दिया कि पैसे की क्या कीमत होती है उसे पैसे के लिए रोते लोगों को देखकर अजीब ही लगता है क्या है यार पैसे के लिए क्या रोना वो तो इतने है मेरे पास ले लो सची भाई सच, तुम मुझे पैसा दोगी मेरे बिजनिस के लिए अरे हाँ हाँ जरूर दूगी, क्यों नहीं दूगी तुम सब मेरा इतना ख्याल जो रखते हो तबी ननत भी बोल परती है और भावी, मुझे, मुझे भी पैसे देंगी आप हाँ, तुम तो मेरे हाँ से बेलन शीन लेती थी रोटी बनाने के लिए आज के जमाने में कौन करता है मैं जरूर दूँगी तुमें पैसे तबी वहाँ सास आ जाती है अरे बहुत सोच रही हूँ कि उपर का पोशन बनवा लू पर पैसे नहीं है कम से कम दो पोशन का मकान होगा तो किराया आएगा लेकिन क्या खरू पैसे नहीं है मा जी कैसी बात कर रही है मेरे पास सोने की गहने है न उसे लोन में रखकर मकान बनवा लेते हैं आप लोग मेरे लिए कितना सोचते हैं आप तो मेरे लिए कमरे में चाय लेकर आती है भी कौन सास करती है आज के जमाने में सभी पर मेरा अपने पैसे लुटा देती है और पूरी तरह से खाली हो जाती है मेरा मसा आ गया अब तक दोस्तों से काम मागता था आज वो मुझसे काम माग रहा है लेकिन मैं क्या बताओं मेरी तो नौकरी ही छुट गई मेरी कमपनी बंद हो गई है अब मैं क्या करूं है? क्या? अगले मैने से पैसे नहीं आएंगे क्यों भाबी? अगले मैने तो मुझे गुवा के लिए पैसे चाहिए थे अरे यार घर कैसे चलेगा? अब देख आज ना एक लेबर नहीं आई है, तो क्यों न तो उसकी जगह काम कर ले, पैसे भी बच जाएंगे हाँ मा, वो कर देगी, पहले बोलो मेरे लिए चाय नाश्ता बना दे अरो मीरा क्या हुआ, नई नौकरी लगी के नहीं, ऐसो तो नहीं चलेगा मीरा को सब के बदले रवेये पर गुसा आजाता है, वो अपनी मा के घर जाकर सारी बात रो रो कर बताती है बेटा, वही तेरे पापा और मैंने भी कहा था, पैसों की कद्रक करो, क्योंकि कल को कोई रिष्टा भले खोटा निकल जाए, लेकिन पैसा तो चलेगा ही चलेगा तबी मीरा के फोन पर नई नौकरी की कॉल भी आ जाती है, और उसे उससे भी ज्यादा पैसों की नौकरे मिल जाती है, लेकिन इस बार मीरा को नौकरी के साथ अकल भी बिल जाती है कि अपने पैसों का हिसाब रखना ज़रूरी है झाल झाल